हलो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल अनमोल वच्छन आज मैं आपको बताने वाली हूँ जोगे पानी के ये फाइदे आपको चौका देंगे आईए जान लेते हैं इसके बारे में सूरज इन दिनों चरम पर है जिसके कारण गर्मी बढ़ती जा रही है हम सभी गर्मी के कारण हर समय ठका हुआ मैसूस करते हैं इसलिए शरीर में उर्जा बनाए रखने और स्वस्त रहने के लिए शरीर को हाइडरेटेड रखना ज़रूरी है इसके लिए आपको पर्याप्त सार्थों का सेवन करना चाहिए जोगा पानी या जोगा सर्वत आपको स्वस्त और फिट रहने में मदद करता है जो एक अनाज है जिसमें फाइबर वीटेमेन मिनरल्स और अन्य पोशकत वो पाए जाते हैं एक ग्लास जोगा पानी पीने से शरी ठंडा और फिट रहता है आईए चानते हैं जोगे पानी की स्वास्तिलाब जोगे पानी के फाइदे जो एक अनाज है जो शरीर को ठंडा रखने में मदद करता है ये मुख्य रूप से रोटी मॉफिन्स ब्रेड आदे बनाने के लिए परयोग किया जाता है इसमें डाइटरी फाइबर की अच्छी मात्रा पाई जाती है जिससे ये पाचन को स्वस्त रखने में मदद करता है और मुवेल मुव्मेंट्स को भी बहतर करता है इसके लावा ये वचन घटाने में भी मदद करता है जो के पानी में मौजद पोशक्तत्व शरीर को सही तरीके से काम करने में मदद करते हैं इसकी आपको बचाता है इसके लावा जो के पानी का सेवन करने से शरीर में कॉलेस्ट्रॉल का स्तर नियंत्रित रहता है घर पर कैसे बनाए जो का पानी के लिए आपको चाहिए जो पानी नमक शहिद और नीमबो इसका रस बनाने का तरीका पहले जौ को अच्छी तरह धो कर इसे राद भर के लिए भेगो दे अब जौ से पानी को पूरी तरह निकाल ले जौ को एक कूकर में डाले और इसमें कुछ ताजा पानी मिलाएं कूकर को आँच पर रखे और जौ को थोड़ा पकने दे अब इसे ठंडा होने दे इसके बाद इसे चान ले अपने स्वाद के अनुसार इसमें शुगर या नमक या दोनों मिला ले इसमें आप नीमबू का रस भी मिला सकते हैं इससे ताजा बनाने के लिए पूदिने के पत्ते मिलाएं इससे आपका टेस्ट भी बनेगा और ये आपके सिहत के लिए भी बहुत फायतेमंध होगा तो दोस्तों ये थी अमारे आज की वीडियो उमीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारे वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई है तो प्लीज अमारे चैनल अनमोल वचन को लाइक वा सब्सक्राइब सरूर कर ले थैंक यू